हेलो दोस्तों, अभी वाई स्टूडियो एप्लीकेशन में आपको एक नया फीचर देखने के लिए मिल रहा होगा और दोस्तों इस फीचर का नाम है रिटर्निंग व्यूअर। तो दोस्तों इस video में मैं आप लोग को बताऊंगा कि ये returning viewers kya hai, इसका फ़ायदा क्या है और दोस्तों इस फीचर को यूज़ करके आप जान सकते हैं कि आपका जो youtube चैनल है वो ग्रो हो रहा है कि नहीं। इसलिए दोस्तों आपको इस video को पूरा एंड तक कंप्लीट देखना है, क्योंकि इस video में आपको returning viewers का जो ऑप्शन है इसका पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना है। तो दोस्तों अब चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं यहाँ पे आप लोग को स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा रहा हूँ ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ऑडियंस के ऑप्शन पे क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे फर्स्ट में ही आपको ये returning viewers का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको अभी तक नहीं मिला है तो आपको प्ले स्टोर से जाके वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। अगर फिर भी नहीं मिलता है तो आपको थोड़ा सा वेट करना है, एक दिन दो दिन वेट करना है, आपको भी मिल जाएगा। तो दोस्तों अब चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ कि इस ऑप्शन का मतलब क्या है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे returning viewers का आपको ऑप्शन मिल रहा है। मैं सिंपली इस पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलता है। सबसे पहला returning viewers का, उसके बाद दोस्तों सेकंड ऑप्शन मिलता है न्यू व्यूअर्स का। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोग को सबसे पहले बताता हूँ कि ये returning viewers का मतलब क्या है। तो दोस्तों आप अपने youtube चैनल पे बहुत सारा वीडियोस आपने अपलोड करके रखा है और उसमें कुछ व्यूज आया हुआ है। उसके बाद दोस्तों फिर से आप दोबारा अपने चैनल पे रिसेंट वीडियोस अपलोड करते हैं तो वो जो पहले आपके वीडियोस को देख चुके हैं वो फिर से आपके रिसेंट वीडियोस को भी देखते हैं, तो वो returning viewer के अंदर आता है। क्योंकि दोस्तों वो आपके वीडियोस को पहले देख चुके हैं और वो दोबारा आपके रिसेंट वीडियो को देख रहे हैं तो वो रिटर्निंग व्यूअर है, यानी आपके चैनल पे दोबारा से विजिट कर रहे हैं, आपके वीडियोस को दोबारा देख रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को समझ में आ गया होगा कि ये returning viewer क्या है। और दोस्तों अब बात करते हैं सेकंड ऑप्शन के बारे में। और दोस्तों दूसरा ऑप्शन है न्यू व्यूअर। तो दोस्तों ये न्यू व्यूअर क्या है? तो दोस्तों मान लीजिए कि कोई भी जो व्यूअर है वो आपके चैनल के वीडियोस को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो वो न्यू व्यूअर है, क्योंकि वो यूनिक व्यूअर है आपके youtube चैनल के लिए, इसलिए वो न्यू व्यूअर है, यानी फर्स्ट टाइम आपके वीडियोस को विजिट कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को समझ में आ गया होगा कि ये returning viewers और न्यू व्यूअर क्या है। अब दोस्तों मैं आप लोग को मैंने वीडियो के इंट्रो में ही बताया था कि इस फीचर को यूज करके आप जान सकते हैं कि आपका जो youtube चैनल है वो ग्रो हो रहा है कि नहीं। तो दोस्तों चलिए मैं आप लोग को बताता हूं कि कैसे पता कर सकते हैं कि आपका चैनल ग्रो हो रहा है कि नहीं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दो कलर का ग्राफ दिखाई दे रहा है। सबसे पहला है ब्लू कलर का ग्राफ, उसके बाद सेकंड में आपको बैंगनी कलर का ग्राफ दिखाई देता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको जो ब्लू कलर का ग्राफ दिखाई दे रहा है ये न्यू व्यूअर को यहाँ पे दिखाता है कि आपके चैनल पे कितना न्यू व्यूअर आ रहा है। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे पता करना चाहते हैं कि आपका जो youtube चैनल है वो ग्रो हो रहा है कि नहीं, तो यहाँ पे आपको ये ध्यान देना है कि ये जो ब्लू कलर का ग्राफ दिखाई देता है यानी न्यू व्यूअर का जो ग्राफ दिखाई देता है ये आपके चैनल पे ऊपर होना चाहिए। अगर आपके चैनल पे ब्लू कलर का जो ग्राफ है ये अगर ऊपर में दिखाई दे रहा है तो आपका जो चैनल है ग्रो हो रहा है, क्योंकि आपके चैनल के वीडियोस को youtube अलग-अलग न्यू व्यूअर के पास रिकमेंड कर रहा है, सजेस्ट कर रहा है, youtube सर्च फीचर में आ रहा है, इसलिए आपका जो चैनल है धीरे-धीरे ग्रो कर रहा है। लेकिन दोस्तों अगर आपका ये न्यू व्यूअर का जो आपको ग्राफ मिलता है ब्लू कलर का ग्राफ, अगर ये नीचे आ रहा है तो आपका जो चैनल है वो उतना तेजी से ग्रो नहीं हो रहा है।
तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को समझ में आ गया होगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको नंबर भी दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं पिछले 28 दिनों में जो मेरे चैनल का रिटर्निंग व्यूअर है वो छः हज़ार सात सौ तिरासी returning viewers है, जो पहले मेरे वीडियोस को देख चुके हैं और फिर से मेरे वीडियोस को देख रहे हैं। उसके बाद दोस्तों जो न्यू व्यूअर है यानी यूनिक व्यूअर है जो फर्स्ट टाइम मेरे वीडियोस को विजिट कर रहे हैं वो है लास्ट 28 दिनों में तिहत्तर हज़ार आठ सौ बासठ, यानी मेरे चैनल पे न्यू व्यूअर ज़्यादा है, यानी मेरा जो चैनल है ग्रो कर रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप पता कर सकते हैं कि आपका जो चैनल है वो ग्रो हो रहा है कि नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को पूरा समझ में आ गया होगा कि ये जो YouTube Studio में आपको एक नया फीचर मिल रहा है रिटर्निंग व्यूअर का, ये क्या है और इसको कैसे आप यूज कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये न्यू फीचर यानी रिटर्निंग व्यूअर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मेरा यहाँ पे इंस्टाग्राम का आईडी दिख रहा है, आप यहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पे मैसेज करके बात कर सकते हैं। तो दोस्तों बस इस video में इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो तो लाइक जरूर करना है और अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो नीचे आ रहा रेड बटन पे क्लिक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है। तो दोस्तों अब चलिए दोबारा मिलता हूँ कभी न्यू और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।